नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education आपके लिए जॉब से रिलेटेड अपडेट लेके आया है। इस वीडियो में जो है हम लोग आपके साथ टेक्निकल जॉब से रिलेटेड अपडेट लेके आए हैं। तो देखेंगे हम लोग यहाँ पे कि कहाँ पे जो है मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल कैंडिडेट्स के लिए जो है इंजीनियरिंग कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जॉब्स निकली है। आप देख सकते हैं इससे पहले हमने रेगुलरली जेबीटी, टीजीटी, पीजीटी और इससे अदर टीचिंग की जॉब रिलेटेड की अपडेट्स की वीडियो डाली थी। तो अब जो है हम लोग टेक्निकल के ऊपर जो है अपडेट डालने जा रहे हैं। तो दोस्तों, हमारे Himindia education चैनल पे आपको सभी प्रकार के जॉब से रिलेटेड अपडेट मिलेंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को ऑन जरूर कीजिएगा। तो ये जो नोटिफिकेशन की अब हम लोग आपके साथ चर्चा करने जा रहे हैं, ये S J B N Himachal Pradesh की तरफ से जो है जारी की गई है। इनकी तरफ से सिविल की जो है थर्टी वैकेंसीज, जिसको कि जूनियर जूनियर फील्ड इंजीनियर का नाम दिया गया है, इसको इसके लिए आवेदन मांगे गए हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है सिविल इंजीनियरिंग में वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। इसके बाद इलेक्ट्रिकल में जो है जिन्होंने डिप्लोमा में इलेक्ट्रिकल कर रखा है वो इस पैंतीस पोस्टों के लिए एलिजिबल होंगे। मैकेनिकल की बीस पोस्टों के लिए आवेदन मांगे गए हैं और जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है इस पोस्ट मैकेनिकल इंजीनियरिंग में वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। उसके बाद एचआर की दस पोस्टों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इसके लिए जिन्होंने ग्रेजुएशन कर रखी है, साथ में वन ईयर या टू ईयर का full time post graduation degree है उनके पास, या डिप्लोमा है पर्सनल मैनेजमेंट में या सोशल वर्क में या लेबर वेलफेयर में, बिजनेस मैनेजमेंट में, ऑफिस मैनेजमेंट में या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में डिप्लोमा है, तो इसमें से किसी भी एक में है तो वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। उसके बाद एफ एंड ए में दस पोस्टें निकली हैं, जिसमें जिन्होंने सी ए कर रखी है या फुल टाइम एम कॉम कर रखी है वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। इसमें दोस्तों एग्रीगेट परसेंटेज के मार्क्स को आपको देखा जाएगा। अगर आप S C, S T, P W D से हैं तो कम से कम आपके डिग्री में जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर आप एस जनरल या अदर कैटेगरी से एस सी, एस टी को छोड़ के तो फिफ्टी फाइव परसेंट आपके एग्रीगेट मार्क्स इसमें होने चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो थर्टी ईयर्स से अधिक आपकी एज नहीं होनी चाहिए। सैलरी की बात करें तो जूनियर इंजीनियर के लिए और जूनियर फील्ड ऑफिसर के लिए जो है फोर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ जो है इनकी तरफ से सैलरी फिक्स की गई है। अब बात करते हैं आप रोस्टर वाइज वैकेंसीज़ की, तो रोस्टर वाइज वैकेंसीज़ भी आप इस पीडीएफ के माध्यम से देख सकते हैं कि S C, S C, O B C, O B C, E W S और जनरल कैटेगरी के लिए कितनी कितनी वैकेंसीज इसमें रखी गई है। उसका बाद अगला कॉलम जो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए रहेगा और लास्ट में पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए भी इसमें अलग से वैकेंसीज बताई गई है। इसके अलावा अब हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर चर्चा करते हैं कि सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहेगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका कंप्यूटर बेस्ड इसमें टेस्ट होगा। उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। जो एग्जामिनेशन के सेंटर रहेंगे वो हिमाचल प्रदेश के बद्दी, बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, कुल्लू, मंडी, पालमपुर और शिमला, सोलन में रहेंगे। हिमाचल के अलावा जो अदर सेंटर इनका रहेगा एग्जामिनेशन वो चंडीगढ़, मोहाली और देहरादून में रहेगा। इसके अलावा कहीं और पे जो है एस जे वी एन की तरफ से अपना सेंटर क्रिएट नहीं किया जाएगा।
एग्ज़ाम जो है इनका कंप्यूटर बेस्ड होगा, यानी कि ऑनलाइन होगा, जिसमें कि आपको सेवेंटी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है आपके डिसिप्लिन से आएंगे। अगर आप सिविल से हैं तो सिविल के क्वेश्चन आएंगे, सेवेंटी मैकेनिकल से है तो मैकेनिकल के आएंगे। जो थर्टी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे वो आपके से एप्टीट्यूड के पूछे जाएंगे। इसमें भी आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लेने पड़ेंगे। अगर आप S C, S T, P W D candidate है तो कम से कम फोर्टी परसेंट आपको मिनिमम मार्क्स लेने पड़ेंगे। अगर आप जनरल या उस अदर कैटेगरी से हैं तो फिफ्टी परसेंट आपको इसमें लेने पड़ेंगे। तो इस प्रकार से जो है आपकी इसमें सिलेक्शन होगी। इसके लिए अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो बारह फरवरी दो हज़ार तेईस रखी गई है। तेईस जनवरी से जो है इसके ऑनलाइन जो फॉर्म है वो फिल होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको भी इसकी कंप्लीट पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी official website W W W him dash India dot com पर जा सकते हैं। वहाँ से आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को जो है और इस पीडीएफ को डाउनलोड करके जो है आप इसकी इंस्ट्रक्शन एक बार खुद रीड भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अधिक जानकारी के लिए और ऐसे ही और जॉब अपडेट्स के लिए जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को ऑन जरूर कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.